आप सभी को मेरे नमस्ते। आप सभी का स्वागत है वीकली करंट अफेयर सेशन में, जहाँ पर हम कवर करने वाले हैं लास्ट वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम जितने भी हैं, कम्पिटिटिव एग्जाम्स जिनकी आप प्रिपरेशन कर लिए हैं, उनके अंदर जो आपका सेक्शन रहेगा Current Affairs का जनरल अवेयरनेस के अंतर्गत, उसमें ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। ये जो सेशन है ये लास्ट वीक का है, सेवन्थ अगस्त से फोर्टीन अगस्त, और इस तरह से वीकली जो है आपको मंडे को या ट्यूसडे तक जो है प्रोवाइड कर दिया जाता है, और इसकी पीडीएफ जो है आप टेलीग्राम चैनल पर एक्सेस कर सकते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले डेट से रिलेटेड कुछ Current Affairs हैं। पहला ये है कि सात अगस्त लास्ट ईयर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, या फिर हम कहें कि जो इंडियन एथलेटिक ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा ये अनाउंस किया गया था कि सात अगस्त को जो है हम नेशनल जैवलिन डे ऑब्जर्व करेंगे। कारण क्या है, नीरज चोपड़ा जो भारत की तरफ से एथलीट हैं, जैवलिन थ्रोअर हैं, तो उन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2022 में जो है, अ, 2020 में जो है गोल्ड मेडल जीता था। तो ये अपने आप में एक बहुत ही ऐतिहासिक घटना थी। इन्होंने भारत की तरफ से पहला गोल्ड मेडल जीता था ओलंपिक गेम्स के अंतर्गत, एथलेटिक्स के अंदर। ठीक है, और इसके अलावा जो इन्होंने इंडिविजुअल गोल्ड ये जो जीता है, ये सेकंड इंडिविजुअल गोल्ड है। इंडिविजुअल गोल्ड का मतलब एक व्यक्ति जो सिंगल एक होता है, अ, कंपटीटर, तो उसको जो, अ, अवार्ड मिलता है वो होता है इंडिविजुअल। ठीक है, तो पहला इंडिविजुअल जो गोल्ड मेडल था वो भारत के अभिनव बिंद्रा को मिला था शूटिंग के अंदर, और सेकंड जो है ये इन्हें मिला है नीरज चोपड़ा जी को। ठीक है, तो इन्होंने जो है टो-, टोक्यो ओलंपिक 2022 में जैवलिन थ्रो 87.58, अ, फाइव एट मीटर का किया, और इसकी वजह से इन्होंने जो है भारत का पहला एथलेटिक के अंदर या कहें कि जैवलिन थ्रो के अंदर गोल्ड जीता। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे, नेशनल जैवल-, जैवलिन डे जो है सात अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। इसके अलावा आठ अगस्त ऐतिहासिक घटना ये है कि आठ अगस्त 1942 को, अ, जो भारत छोड़ो आंदोलन है, क्विट इंडिया मूवमेंट है, वो स्टार्ट किया गया था। ठीक है, तो कांग्रेस के जो है बॉम्बे अधिवेशन में ये स्टार्ट किया गया था। इसे अगस्त मूवमेंट के नाम से भी जाना जाता है, और महात्मा गांधी की तरफ से जो है इसे लेड किया गया था, यानी, अ, ले जाया गया था आगे। आठ अगस्त 1942 ये आप डेट याद रख सकते हैं। और अल्टीमेट जो इस गोल था इस मूवमेंट का वो ये था कि भारत के अंदर से जो है ब्रिटिश रूल को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया जाए। ठीक है, <clears throat> इसके अलावा दस अगस्त को वर्ल्ड लॉयन डे मनाया जाता है। वर्ल्ड लॉयन डे मनाने का जो मकसद है वो यही है कि लॉयन के बारे में, यानी शेर जो प्रजाति है बिल्लियों की, उसके बारे में जो है अवेयरनेस पैदा की जाए और उसके कंजर्वेशन के लिए कार्य किए जाएँ। ठीक है, तो शेर जो है उसका साइंटिफिक नेम, वैज्ञानिक नाम जो है पैंथेरा लियो है, और 2013 में ये डे स्टार्ट हुआ था। आईयूसीएन के अंदर रेड लिस्ट के अंदर देखें तो इसे वल्नरेबल जाति, जाति के अंदर रखा गया है, और एशियाटिक लॉयन के अंदर रखें तो इसे इंडेंजर्ड यानी संकटग्रस्त प्रजाति के अंदर इसे रखा गया है। एशियाटिक लॉयन जो है इंडिया में पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है? गिर नेशनल पार्क यानी सासन गिर जो एरिया है गुजरात के अंदर, वहाँ पर पाया जाता है। और 2020 के लग-, अ, तक जो है शेर की जो संख्या थी, शेरों की जनसंख्या, वो 680 के लगभग यानी 700 के लगभग शेर जो है एशियाटिक लोयन जो है इंडिया में पाए जाते हैं। इसके अलावा 12 अगस्त को जो है वर्ल्ड एलिफेंट डे, ठीक है, वर्ल्ड लोयन डे 10 अगस्त को, वर्ल्ड एलिफेंट डे 12 अगस्त को। तो ये जो है 2012 में शुरू हुआ था प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 के अंतर्गत, और इसका जो वैज्ञानिक नाम होता है हाथी का वो है एलिफेस मैक्सिमस। <coughs> ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। जो भी एग्जाम्स होते हैं आपके अंदर उसके अंदर ये पूछ लिया जाता है अक्सर कि इस जो है जानवर है इसका साइंटिफिक नेम क्या है, या कोई भी फल या फूल है उसका पूछ लिया जाता है कि इसका साइंटिफिक नेम है, तो ये आप याद रख सकते हैं। लोयन का था पैंथेरा लियो और एलिफेंट का है एलिफेस मैक्सिमस, ठीक है। और अगर इसके बारे में कुछ फैक्ट पढ़े तो कर्नाटका जो भारत का राज्य है उसके अंदर सबसे ज़्यादा हाथी की संख्या पाई जाती है भारत में। और इसके अलावा अगर वर्ल्ड की बात करें तो बोट्सवाना नाम की ये जो जगह है यहाँ पर सबसे ज़्यादा हाथी पाई जाती है दुनिया के अंदर, ठीक है। और जो एलिफेंट है वो स्टेट एनिमल है, किस किस स्टेट का है, झारखंड का, केरला का और कर्नाटका का, ठीक है। राज्य पशु जिसे कहा जाता है, तो केरला, कर्नाटक और झारखंड का राज्य पशु भी हाथी है। ये तीन चीज़ें आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा 10 अगस्त को जो है वर्ल्ड बायोफ्यूल डे मनाया जाता है। ये जो डे है बायोफ्यूल डे, ये पहले से मनाया जाता है और भारत के अंदर जो है ministry of petroleum and natural gas इसने 2015 में मनाना शुरू किया था, ऑब्जर्व करना शुरू किया गया था, ठीक है। ये डेट डे क्यों मनाया जाता है? ताकि नॉन फॉसिल फ्यूल जो है उसको इनकरेज किया जा सके, ठीक है। और जो सर रेडोल्फ डीजल थे, एक इन्वेंटर थे जर्मनी से, इन्होंने अठारह सौ तिरानवे में एक डीजल इंजन को सुचारू रूप से शुरू किया था पीनट ऑयल से, ठीक है। तो इस वजह से एक नई रिवोल्यूशन जो शुरू हुई थी कि फॉसिल फ्यूल जो आपको पता है बहुत ही लिमिटेड होता है और रिन्यूएबल नहीं भी नहीं होता है, ठीक है। तो इस वजह से ये डेट जो है ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड बायोफ्यूल डे 10 अगस्त को। और भारत के अंदर 2015 में जो है ministry of petroleum and natural gas ने शुरू किया था। और अभी हाल ही का करंट अफेयर ये है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने हरियाणा के पानीपत में टू जी एथेनॉल प्लांट का जो है शुभारंभ किया है, उसकी नींव रखी है, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हैं, एथेनॉल प्लांट हाल ही में कहाँ पर जो है लॉन्च किया गया है, पानीपत हरियाणा में, ठीक है। चलिए आगे। इसके अलावा 9 अगस्त को जो है वर्ल्ड ट्राइबल डे, विश्व जनजातीय दिवस या फिर इसे कह सकते हैं international day of world's indigenous people, ये मनाया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है 9 अगस्त को, ठीक है। क्यों मनाया जाता है, कब शुरू हुआ था? यूनाइटेड नेशन का एक ग्रुप था इंडिजिनस पॉपुलेशन को जो है देखने के लिए एक मीटिंग हुई थी जेनेवा में उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है। इसके बाद में उन्नीस सौ चौरानवे में ये डेट जो है ऑब्जर्व करना शुरू हो गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। और अगर थीम की बात करें 2022 की इस डे की, तो थीम है वो है the role of indigenous women in the preservation and transmission of traditional knowledge. ये इस डे की 2022 की थीम है। और भारत के अंदर एक कमेटी बनाई गई थी, तेरह मेंबर की कमेटी, उसके द्वारा जो है ट्राइब्स को लोकेट किया गया था कि किस तरह से वो जो है आ, मतलब किस किस एरिया में रह रहे हैं, उन एरियाज़ को हमने जो है शेड्यूल्ड एरियाज़ नाम दिया था। फिर उन जो ट्राइब्स थी उनको शेड्यूल्ड ट्राइब्स नाम दे दिया गया। इस तरह से जो है एक जियोलॉजिकल एलोकेशन किया गया था भारत के द्वारा, ठीक है। और ministry of health and family welfare और मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, इन दो मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा ये जो रिपोर्ट है जारी की गई थी। 9 अगस्त को वर्ल्ड ट्राइबल डे मनाया जाता है। 9 अगस्त को 1945 को जो है नागासाकी के ऊपर बॉम्बिंग हुई थी यूएसए के द्वारा, ठीक है, वर्ल्ड वार टू के एंड में। और 6 अगस्त लास्ट अगर आपने सेशन देखा है, 6 अगस्त को जो है हिरोशिमा जो जापान का शहर था उसके ऊपर बॉम्बिंग हुई थी और 9 अगस्त को नागासाकी शहर के ऊपर। तो ये दोनों डे इसी नाम से मनाए जाते हैं, हिरोशिमा दिवस और नागासाकी दिवस, ये आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल यूथ डे यानी अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को। आ, साल 2000 में यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये डे ऑब्जर्व करना शुरू हुआ था। इसके अलावा एक चीज़ आप ये भी याद रख सकते हैं कि भारत के अंदर तो यूथ डे मनाया जाता है राष्ट्रीय स्तर पर, नेशनल यूथ डे वो मनाया जाता है 12 जनवरी को, डेट सेम है, मंथ अलग है, ठीक है। 12 जनवरी को मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर, तो ये भी चीज़ आप याद रख सकते हैं। चलिए आगे। इसके अलावा पिछले साल लास्ट ईयर जो है प्रधानमंत्री की जी के द्वारा जो ये चीज़ अनाउंस की गई थी कि हम जो 14 अगस्त दिन है उसको ऑब्जर्व करेंगे किसके रूप में, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस। आपको पता होना चाहिए कि 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस पे ये जो है पार्टीशन हुआ था हमारा और भारत और पाकिस्तान अलग अलग जो है देश बन गए थे। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए उसे रिमेंबर करने के लिए उस समय पर हमारे साथ जो कुछ हुआ है, जो योगदान दिया है लोगों ने और जो कुछ उन्होंने सहा है, उस चीज़ को देखने के लिए मतलब ऑब्जर्व करने के लिए जो है 14 अगस्त रिमेम्बरेंस डे के रूप में मनाया गया या फिर ऑब्जर्व किया गया। विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस हिंदी में कहा जाता है और इंग्लिश में जो है पार्टीशन आवर्स रिमेम्बरेंस डे, याद रखिएगा। पिछले साल अनाउंस हुआ है तो ये सेकंड एडिशन है, ये भी चीज़ याद रख सकते हैं आप। इसके अलावा जल जीवन मिशन आपको पता होना चाहिए 2019 में 15 अगस्त को लॉन्च किया गया था। इसका टारगेट ये है कि 2024 तक जो है सभी घरों में स्वच्छ और शुद्ध पेयजल की आपूर्ति की जाए नल के द्वारा, ठीक है। और इसी के अंदर जो योजना थी हर घर जल, ये भी आप याद रख सकते हैं, जल जीवन मिशन, ठीक है, जे जे एम भी कहा जाता है इसको शॉर्ट फॉर्म में, जे जे एम, ठीक है। 2019 में स्टार्ट हुआ था 15 अगस्त को, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा कुछ वन लाइनर न्यूज़ पे चलते हैं नेशनल लेवल पर जो भी चीज़ें बीत रही है। सबसे पहला तो कि लंपी स्किन डिसीज़ आपने नाम सुना होगा, नहीं सुना है तो आप सुन लीजिए। एक बीमारी है, जैसे कि बहुत सारी बीमारियां फैल रही है, उसमें से एक है लंपी स्किन डिसीज़। ये डिसीज़ किस में पाया जाता है? पशुओं में पाया जाता है, खासकर जो जैसे बकरियां, गायें, इस तरह के जो कैटल होते हैं, भैंस, बैल, ये सभी चीज़ों में जो है ये लंपी डिसीज़ जो है पाया जा रहा है। मैक्सिमम जो है राजस्थान, पंजाब और इस तरह के जो नॉर्थन स्टेट्स हैं, नॉर्थ और वेस्ट के स्टेट्स हैं, वहाँ पे ज़्यादातर ये देखने को मिल रहा है। तो इस वजह से बहुत सारे हज़ारों की संख्या में जो है पशु मर भी रहे हैं। इसी भी चीज़ को आप इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। लंपी स्किन डिसीज़ आपसे पूछा जा सकता है किस चीज़ से रिलेटेड है या किस जानवर के अंदर या किस एनिमल के अंदर ये पाया जा रहा है, तो आप ये चीज़ गाय के ऊपर लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हाल ही में कल राकेश झुंझुनूवाला नाम के ये जो व्यक्ति हैं इनकी मृत्यु हो गई है। ये एक बिलियनियर थे और इसके अलावा इन्वेस्टर के रूप में भी इन्हें देखा जाता है। इन्वेस्टर के रूप में देखने का मतलब ये है कि इन्होंने स्टॉक मार्केट के बारे में एनालिसिस करने के लिए और उसमें इन्वेस्ट करके ये एक बिलियनियर करोड़पति बन चुके थे और बहुत ही जाने मानी हस्ती थी, ठीक है। तो इनका निधन जो है कल हो चुका है, राकेश झुंझुनूवाला। इसके अलावा आपको पता होगा Salman rushdie के ऊपर जो है एक अटैक हुआ है न्यूयॉर्क के अंदर, जब ये एक यूनिवर्सिटी में गए थे लेक्चर देने, तो शुरू होने से पहले ही लगभग शुरू होने वाला था जब वो प्रोग्राम, तो एक व्यक्ति 24 साल का जो बताया जा रहा है वो आया और उसने Salman rushdie के ऊपर अटैक कर दिया और अभी इनकी हालत जो है गंभीर है। जब तक ये सेशन बन रहा है उस टाइम तक जो रिपोर्ट है वो ये है कि Salman rushdie के एक आँख जो है पूरी तरह से कह सकते हैं कि नष्ट हो चुकी है और उनका लीवर भी डैमेज हुआ है और अभी वो वेंटिलेटर पर है, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखिए। Salman rushdie के बारे में आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं। बहुत सारी इनके बारे में कंट्रोवर्सी रहती है और, और ये बहुत ही फेमस एक राइटर ऑथर हैं, ठीक है। इन्होंने क्या हुआ था कि इनकी एक बुक आई थी 1988 में, द सैटनिक वर्स। उस बुक के बारे में आ, कुछ ग्रुप्स ने ये एक कह सकते हैं कि उनकी विचारधारा बन गई थी। तो मैं सिंपली सी बात बताऊं तो ईरान जो है देश, वहाँ पे उन्नीस सौ नवासी में जो है एक लीडर थे, उनका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा, उन्होंने जो है फतवा जारी कर दिया। फतवा जारी करने का मतलब कि वो अपने ग्रुप के लोगों से कहते हैं कि इस व्यक्ति को और इसको सपोर्ट करने वाले लोगों को जो है मार दिया जाए, ठीक है। तो उसे फतवा कहा जाता है। तो Salman rushdie के बारे में मेरे ख्याल से आपको पढ़ना चाहिए, ज़रूर पढ़ना चाहिए, ठीक है। बाकी अभी आपके लिए बस ये याद रख लीजिए, द Salman rushdie जो है सैटनिक वर्स इनकी बुक्स है, बुक है। इसके अलावा एक बुक है इनकी द मिडनाइट चिल्ड्रन, जिसके लिए इनको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं। मिडनाइट चिल्ड्रन जो है बुक, और इसके अलावा मिडनाइट चिल्ड्रन के बारे में बहुत सारे एग्जाम्स में आपके पहले भी पूछा जा चुका है कि ये बुक किसने लिखी है या फिर इनमें से कौन सी बुक जो है Salman rushdie के द्वारा लिखी गई है। द सैटनिक वर्स जो बुक है वो भारत में बैन है और इसके अलावा भी और काफ़ी सारे देशों में बैन है, ठीक है। इनके बारे में आप पढ़िएगा ज़रूर। इसके अलावा अभी हाल ही में जो है भारत सरकार के द्वारा अप्रूव कर दिया गया था कोर्बेवैक्स नाम की वैक्सीन को कोविड के लिए, और एज अ वैक्सीन अप्रूव कर दिया। और इसके अलावा बूस्टर डोज के रूप में अगर आपने मान लीजिए दो डोज पहले से ले ली है कोविशील्ड या कोवैक्सीन या और कोई वैक्सीन, तो उसके बाद में जो बूस्टर डोज होती है स्पेशल, वो भी आप कोर्बेवैक्स ले सकते हैं। इस चीज़ को अप्रूव कर दिया गया है ऑफिशियली, ठीक है। इसके अलावा ए I F F यानी ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा अभी हाल ही में player of the year award दिए गए थे और उसमें कुछ स्पेशल कैटेगरी के अवार्ड है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला तो ये कि सुनील छेत्री, जो कि भारतीय फुटबॉल टीम के कैप्टन हैं, उनको लगातार सातवीं बार men's football player of the year यानी footballer of the year award जो 2021 का है वो दिया गया है सुनील छेत्री को। इसके अलावा अगर वुमेन की कैटेगरी में बात करें तो वो दिया गया है मनीषा कल्याण को। इसके अलावा दो कैटेगरी, एक कैटेगरी और है emerging footballer player of the year, ठीक है। तो मेंस की कैटेगरी में जो emerging footballer of the year है वो है विक्रम प्रताप सिंह, और वुमेन की बात करें तो वो है मार्टिना थोकचोम। तो ये नाम आप याद रख सकते हैं। Sunil Chhetri Indian football team के कैप्टन हैं और थर्ड हाईएस्ट गोल स्कोरर हैं, यानी दुनिया में सबसे अगर तीसरे नंबर पर देखा जाए तो वो सुनील छेत्री है, सबसे ज़्यादा जिन्होंने गोल किए हुए हैं, ठीक है, फुटबॉल। मनीषा कल्याण और ये सभी नाम आप याद रखिएगा। इसके अलावा भी आपको पता होगा बिहार में जो है सरकार का फेरबदल हुआ है और जो नीतीश कुमार जी है वो लगातार आठवीं बार सीएम बन चुके हैं और अब जो डी डिप्टी सीएम बने हैं वो है तेजस्वी यादव। तो ये आप एक सिंपली याद रख सकते हैं बस, ठीक है। इसके अलावा आपको याद होगा जब हमने पहला सेशन किया था Current Affairs का, मैंने आपको बताया था कि पाँच नई Wetland साइट जुड़ी है, 49 से 54 हो गई है। फिर हमने सेकंड सेशन किया, तब मैंने आपको बताया कि भैया 10 न्यू वेटलैंड साइट जुड़ी है, तो वो 54 से जो है 64 हो गया था। और अब ये सेशन करिए तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि भैया 11 नई वेटलैंड साइट जो है रिकॉग्नाइज कर ली गई है इंडिया के अंदर, और अब इसकी संख्या हो चुकी है सिर्फ 75, ठीक है। तो अब भारत में जो है टोटल पिचहत्तर वेटलैंड साइट्स हैं इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस की। और कदम देखा जाए ये क्यों उठाया गया है तो पिचहत्तरवीं वर्षगांठ हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो इसीलिए जो है ये किया गया है। और वैसे भी आपको पता है कभी ना कभी जो है वेटलैंड साइट्स ऐड होती रहती है। तो अभी हाल ही में आपको क्या याद रखना है, पिचहत्तर साइट्स हो चुकी है। और जो भी ये लिस्ट है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूँ पीआईबी की, प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो की, वहाँ पे आप जाकर पूरी लिस्ट देख सकते हैं। इसके अलावा फ्रांस देश का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, जैसे भारत का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है भारत रत्न, उसी तरह से फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ये आपको नाम यहाँ पे दिख रहा है। इसे पढ़ने के बाद आप अपने आप से जो है इसको प्रोनाउंस कर लीजिएगा। इसे आप सीधा याद रख सकते हैं, Legion of Honour award France की तरफ से जो दिया गया है किसको, शशि थरूर, भारत के एक राइटर हैं, ऑथर हैं और एमपी भी हैं ये अपने एरिया से, शायद तमिलनाडु या केरला से, ठीक है। तो ये चीज़ें आप याद रखते हैं। किसको दिया गया है Legion of the Honour award, France का highest civilian award Shashi Tharoor को, ठीक है। इसके अलावा पूछा जाएगा कि प्रेसिडेंट का कलर अवार्ड, अभी हाल ही में जो हमारे प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद जी, उनके द्वारा ये अवार्ड दिया गया था। तमिलनाडु स्टेट को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड दिया गया है। इसके अलावा मैंने लास्ट करंट अफेयर सेशन में भी आपको बताया था कि हमारे जो अभी के चीफ जस्टिस है, फोर्टी एट्थ चीफ जस्टिस कौन है, एन वी रमन्ना। उन्होंने अपना जो है सक्सेसर अनाउंस कर दिया कि मेरे बाद में जो है ये बंदा जो है नेक्स्ट सीजीआई बनेगा, चीफ जस्टिस यानी सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो बनेंगे। उनका नाम क्या था? यू यू ललित यानी उदय उमेश ललित। तो अब इस करंट अफेयर सेशन में हम क्या बात कर रहे हैं कि ये जो व्यक्ति है यू यू ललित, इन्हें ऑफिशियली अपॉइंट कर दिया गया है as forty ninth C J I of India, यानी अब हमारे देश के जो मुख्य न्यायाधीश है वो है उदय उमेश ललित। ठीक है, इनका नाम याद रखिएगा और ये भी आपको पता होना चाहिए कि प्रेसिडेंट जो है वो उसको सीजीआई को ओथ दिलाते हैं। तो फोर्टी नाइन सीजीआई कौन है? U U Lalit. Forty eighth कौन थे? एन वी रमन्ना। और फोर्टी सेवन्थ कौन थे? शरद अरविंद बोबड़े। ये सभी चीज़ें आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा एन कलैसेल्वी जो है व्यक्ति पहली वुमेन डायरेक्टर जनरल बन गई है सी एस I R की। ये आप सीधा याद रख लीजिएगा। सीधा पूछ लिया जाता है कि पहले भी ऐसा क्वेश्चन बना था कि सेल यानी steel authority of India limited की जो पहली महिला प्रमुख जो है कौन बनी है, उनका नाम पूछा गया था। इसके अलावा आपको अब जो आपके सामने क्वेश्चन है सी एस I R की डायरेक्टर जनरल पहली वुमेन कौन बन गई है, एन कलैसेल्वी। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट अवार्ड से रिलेटेड है, वो ये है कि लद्दाख का हाईएस्ट सिविलियन ओनर जो है इसका नाम ये है। नाम फिर से प्रोनाउंस करने में दिक्कत हो दिक्कत होगी। ये देखिए, ये नाम है, ये लद्दाख का जो है हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और किसे दिया गया है? दलाई लामा जी को। दलाई लामा आपको पता होना चाहिए एक स्पिरिचुअल लीडर हैं। इंडिया, चाइना, नेपाल और तिब्बत इस तरह के सभी एरियाज़ में जो है इनका वर्चस्व देखने को मिल सकता है। काफ़ी फेमस है ये, ठीक है, स्पिरिचुअल और फिलोसफिकल बातों के लिए, और इनकी काफ़ी सारी बुक्स भी है, वो आप देख सकते हैं। इसके बाद में चेस से रिलेटेड कुछ है। सेवेंटी फिफ्थ ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं भारत के वी प्रणव, सीधा नाम याद रख सकते हैं आप। विश्वनाथ आनंद जो कि एक इंडियन प्रोमिनेंट चेस प्लेयर थे, हैं, और फाइव टाइम वर्ल्ड चैंपियन भी हैं Viswanathan Anand, five time world champion है चेस के अंदर। इन्हें क्या कर दिया गया? फाइड यानी जो फेडरेशन ऑफ, इसको मतलब ये और किसी लैंग्वेज में, लेकिन आप सीधा याद रखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो चेस का जो एसोसिएशन है उसका नाम है फाइड, ठीक है। और अभी जो फाइड का फोर्टी फोर्थ ओलंपियाड चल रहा है, यानी जैसे ओलंपिक गेम्स होते हैं वैसे चेस का जो है ओलंपियाड होता है। फोर्टी फोर्थ जो है कहाँ पर हुआ है? चेन्नई में हुआ है। इसके बारे में भी मैं आगे आपको बताता हूँ, ठीक है। तो फाइड के जो है डिप्टी प्रेसिडेंट के रूप में विश्वनाथन आनंद जी को चुना गया है, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। इसके अलावा भारत ने बांग्लादेश को हराकर S A F F U twenty champion trophy जीत ली है। एस ए एफ एफ यानी South Asian football federation under twenty, ठीक है। तो ये जो खिताब है भारत के द्वारा जीत लिया गया है बांग्लादेश को पाँच दो के गोल से हराकर, ठीक है। ये आप याद रखिएगा कि आपसे पूछा जाएगा कि भैया S A F F U twenty जो ट्रॉफी है किसने जीती है इस बार, या अगर भारत ने जीती है तो उसने किस देश को हराकर जीती है, किस टीम को हराकर जीती है, ये पूछा जा सकता है। इसके बाद में एक मिलिट्री एक्सरसाइज एक्स वज्र प्रहार, ठीक है, थर्टीन एडिशन है, ये लिखना भूल गया सॉरी, ये थर्टीन एडिशन है इस एक्सरसाइज का। और इंडिया और अमेरिका, सॉरी यूएसए, इंडिया और यूएसए की एक कंबाइंड मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि अब इस बार जो है कहाँ पर हो रही है, बलोत नाम के क्षेत्र में, और सॉरी क्षेत्र में कहाँ पर, हिमाचल प्रदेश में। तो यहाँ पर क्या होगा कि भारत और अमेरिका दोनों के जो है आ, सेना होगी, वो कोऑपरेट करेंगे, कुछ नया सीखेंगे और वगैरह वगैरह, ये सभी मिलिट्री एक्सरसाइज में होती है चीज़ें, ठीक है। तो मैं फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड की बात कर रहा था, ठीक है। चेन्नई में कंक्लूड हुआ है, शुरू हुआ था अट्ठाईस जुलाई को मेरे ख्याल से और दस अगस्त को ख़त्म हुआ है, ठीक है। तो चेन्नई में हुआ है इस बार और इसमें भी विश्वनाथ आनंद जो है टॉर्च रिले, यानी जैसे ओपनिंग सेरेमनी होती है, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कॉमनवेल्थ गेम में ओपनिंग सेरेमनी में कौन जिसको चुना गया है, पीवी सिंधु को, उसी तरह से इस फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड जो कि चेन्नई में हुआ था, महाबलीपुरम नाम नाम के जगह पे, तो वहाँ के विश्वनाथन आनंद ने जो है टॉर्च रिले में जो है रिप्रेजेंट किया था इंडिया को। और इसके अलावा अगर विनर की बात करें कि अब इसमें जो है कंक्लूड हो चुका है, तो इसमें विनर कौन रहा है, अगर ओपन कैटेगरी में बात करें तो उज़्बेकिस्तान ने गोल्ड जीता है, अर्मेनिया ने सिल्वर जीता है और इंडिया टू ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, या फिर कहें कि ब्रॉन्ज कैटेगरी में इंडिया रहा है। और इसके अलावा अगर वुमेन कैटेगरी की बात करें तो यूक्रेन यूक्रेन ने जो है, यूक्रेन की टीम ने, वुमेन टीम ने इसको जीता है। इसके अलावा जॉर्जिया ने सिल्वर मेडल और इंडिया ने ब्रॉन्ज मेडल। तो इंडिया इन दोनों में जो है ब्रॉन्ज पर है। इसके अलावा उज़्बेकिस्तान और यूक्रेन जो है ये गोल्ड कैटेगरी में रहे हैं। इसके बारे में मैंने आपको करंट अफेयर वाले चैनल पर भी पहले शेयर कर दिया था, ठीक है। और इसके अलावा सेरेना विलियम्स, नाम आपने सुना होगा, नहीं सुना है तो अब सुन लीजिए। सेरेना विलियम्स जो है यूएसए से बिलोंग करती है, एक टेनिस प्लेयर है बहुत ही फेमस। और अब इन्होंने जो है अपनी रिटायरमेंट जो है अनाउंस कर दिया कि भैया अब मैं जो ये मैच खेल रही हूँ ये मेरा आखिरी है, इसके बाद में मैं टेनिस से संन्यास ले लूँगी। इन्होंने अभी तक जो है तेईस ग्रैंड स्लैम खिताब जीत लिए हैं, अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें आप याद रख सकती हैं। सेरेना विलियम्स कहाँ से बिलोंग करती है, यूएसए से, कौन से खेल से संबंधित है, टेनिस से, कितने ग्रैंड स्लैम जीते हैं, तेईस। और चेस ओलंपियाड के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि चेन्नई में हुआ था, पहली बार हुआ है, पूरे इतिहास में पहली बार चेस ओलंपियाड भारत में कंक्लूड हुआ है, ये आप, ये भी आप बात याद रखिएगा। और इसके अलावा जो मैंने अभी साउथ इसकी बात की थी, S C F F U twenty championship, ये भी इंडिया ने होस्ट की थी और इंडिया ही इसमें जीता है। इंडिया के उड़ीसा राज्य में जो है ये हुआ था, ठीक है। ये सभी चीज़ें आप याद रखिएगा। तो मिलते हैं अगले सेशन में। होप करता हूँ अगर आप इसको वो कर रहे हैं, रेगुलर फॉलो कर रहे हैं, तो आपके बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। और बाकी जो पिछले दो सेशन हैं वो आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।